Good morning students, here is Jackey Lakhwani, your science teacher at Scholars Public School Jaora, and today we are going to deal with the next part of our chapter number 2, that is microbes good and bad. आज अपन बात करेंगे यूज़फुल Microbes के बारे में कि कौन-कौन से ऐसे Microbes रहते हैं जो यूज़फुल रहते हैं और कौन-कौन से इंडस्ट्रीज़ में वो अपन को यूज़ आते हैं। ठीक है, तो microbes are useful in many ways, they are used in microbes बहुत तरीके से अपने लिए यूज़फुल रहते हैं। कहाँ कहाँ पे ये यूज़ होते हैं अपने? Food and beverage industry, food industry में यूज होते हैं। बेवरेज इंडस्ट्री मतलब जैसे अपने ड्रिंक्स वगैरह की बात करें तो वहाँ पे भी ये अपने यूज़फुल होते हैं। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, फार्मास्यूटिकल में अपने मेडिसिन वगैरह आती है, ड्रग्स वगैरह आती है, उस इंडस्ट्री में भी यूज़फुल होते हैं। एग्रीकल्चर में यूज़फुल होते हैं and cleaning our environment, environment को क्लीन करने में भी बहुत सारे Microbes क्या होते हैं, यूज़फुल होते हैं। स्टार्ट करते हैं अपन फूड एंड बेवरेज इंडस्ट्री से। Making yogurt, cheese and other foods. ठीक है, मतलब योगर्ट अपन को बनाना हो, दही वगैरह बनाना हो, चीज़ बनाना हो या कोई अदर फूड बनाना हो तो उसमें ये अपने बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं microbes. We have learned from our previous class that curd और yogurt is made by bacteria. ठीक है, जो कर्ड या योगर्ट रहती है, अपन बोले दही वगैरह जो रहती है वो किससे बनती है? With the help of bacteria. It contains several microbes but a bacterium named Lactobacillus convert milk into yogurt. ठीक है, अब इसमें बहुत सारे Microbes, Microbes रहते हैं, लेकिन जो बैक्टीरियम, अ, नाम का एक लैक्टोबैसिलस रहता है वो क्या करता है, जो मिल्क रहता है मिल्क को काय में कन्वर्ट कर देता है, योगर्ट में कन्वर्ट कर देता है, मतलब अपनी वहाँ पे दही बन जाती है। Industrially yogurt is made by adding lactobacillus bacteria to milk. और अपन इंडस्ट्रियली बात करें, इंडस्ट्री लेवल पे बात करें तो जो योगर्ट वगैरह बनती है वो कैसे बनती है, जो अपन, अ, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया रहता है उसको जो अपन मिल्क में ऐड करते हैं तो कन्वर्ट हो जाता है अपना योगर्ट में। Bacteria are also involve in making cheese and other foods such butter, milk, cottage cheese, sour cream and cultured butter. ठीक है, बैक्टीरिया का इसके अलावा और बात करें और भी कुछ बन-, बहुत सारी चीज़ें बनाने में इसका यूज़ होता है, जैसे अपन को चीज़ वगैरह प्रिपेयर करना हो या अपन और फूड की बात करें जैसे अपन को बटर वगैरह, मिल्क, अ, कॉटेज चीज़ की बात करें, सोर क्रीम की बात करें या कल्चर्ड बटर वगैरह की बात करें तो इनमें भी, अ, बैक्टीरियाज का यूज़ होता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं making bread, pastries and cake. जो अपन ब्रेड वगैरह, अ, आपने देखी होगी, पेस्ट्रीज वगैरह अपन खाते हैं, केक वगैरह अपन खाते हैं, इनमें भी इनका यूज़ होता है Microbes का। Fungi and yeast play an important role in making this foods. ठीक है, अपन को ब्रेड बनाना हो, पेस्ट्री बनाना हो या केक बनाना हो तो इनमें फंगी और यीस्ट जो, अ, Microbes रहते हैं ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। Through yeast fermentation carbon dioxide gas is released which makes the dough spongy and increases its volume. ठीक है, यीस्ट की हेल्प से क्या होता है, यीस्ट का जो अपन फर्मेंटेशन करते हैं उसकी हेल्प से क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होती है वो रिलीज होती है, जो क्या करती है, उसको जो डफ रहता है उसको स्पॉन्गी बना देती है, उसका वॉल्यूम इंक्रीज कर देती है। अपन वो क्या बोलते हैं, वो जो केक जैसा रहता है वो किस टाइप का बन जाता है, फ्लफी टाइप का बन जाता है। ठीक है, this is the basic basis of the use of yeast in baking industry. ठीक है, और अपन बेकिंग इंडस्ट्री की बात करें तो वहाँ पे ये तो एक तरीके चीज़ की मतलब एक बेसिक नीड है। अगर यहाँ वहाँ पे अगर अपन इन चीज़ का यूज़ करेंगे, यूज़ नहीं करेंगे तो ये अपन जितनी भी चीज़ें जैसे ब्रेड, पेस्ट्रीज और केक ये अपन प्रॉपरली प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, इसके अलावा आपको एक्टिविटी दी हुई है कि आपको यीस्ट का इफेक्ट देखना है केक के लिए, तो ये आपको खुद पढ़ना है। ठीक है, नेक्स्ट है अपने पास मेकिंग इडलीज, डोसास एंड भटूरे। ठीक है, तो ये कुछ डिशेस का नाम दिया हुआ है, इडलीज, डोसास, भटूरे। तो इनमें भी अपन यूज़ करते हैं Microbes का। We make idlis and dosas from the mixture of dal and rice. ठीक है, किसकी हेल्प से बनाते हैं अपन, दाल और राइस की हेल्प से बनाते हैं इडली, डोसा, भटूरे। और इसमें बात करें, the mixture is allowed to stand for few hours and the fermentation occurs naturally because of bacterial action. ठीक है, अब ये आ, क्या करते हैं अपन, इसका जो मिक्सचर अपन बनाते हैं, ठीक है, उसको अपन क्या करते हैं, थोड़ी देर के लिए रखते हैं। फिर वहाँ पे क्या होता है, फर्मेंटेशन होता है नेचुरली। किसकी वजह से होता है naturally fermentation? Due to bacterial action. वहाँ पे जो बैक्टीरिया प्रेजेंट रहते हैं वो एक्शन करते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे फर्मेंटेशन होता है उनका। For making rava, suji, idlis and bhature, curd is added to make them fluffy and soft. ठीक है, अपन रवा की बात करें, सूजी या इडलीज की बात करें, भटूरे की बात करें, तो उनमें अपन क्या करते हैं, उनमें अपन कर्ड को ऐड करते हैं, जिसकी वजह से वो क्या हो जाते हैं, फ्लफी टाइप बन जाते हैं, स्पॉन्जी टाइप, और कैसे हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अपन को दिया हुआ है मेकिंग बेवरेजेस। मेकिंग बेवरेजेस मतलब जो अपन ड्रिंक्स वगैरह की बात करें, वाइन वगैरह की बात करें, अल्कोहल वगैरह की बात करें, तो उसमें भी अपन इनका यूज़ करते हैं। Yeast is used in production of alcohol and wine preparation. ठीक है, जो यीस्ट होता है इसका अपन यूज़ करते हैं किसमें, अल्कोहल और वाइन को प्रिपेयर करने में। Yeast is grown on natural sugars present in the grains such as barley, wheat, rice and crushed fruit juices. ठीक है, यीस्ट को क्या करता है, यीस्ट ग्रो होता है, कब ग्रो होता है, और natural sugars present in the grains. ठीक है, जो अपनी नेचुरल शुगर्स रहती है, किस में प्रेजेंट रहती है, वो बार्ले वगैरह में प्रेजेंट रहती है, wheat, rice, sugar, crushed fruit juices में, तो उसकी तरह से वो क्या होता है, ग्रो होता है, यीस्ट ग्रो होता है। Through fermentation process wine is prepared, और फिर फर्मेंटेशन प्रोसेस के थ्रू वाइन को क्या करते हैं अपन, प्रिपेयर करते हैं। For other beverages such as tea, coffee and cocoa, bacteria और ऑल्सो यूज्ड। इसके अलावा अपन और लिक्विड की बात करें, जैसे अपन टी की बात करें, कॉफ़ी की बात करें, कोकोआ की बात करें, तो इनमें भी क्या करते हैं अपन, बैक्टीरिया का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो आज अपन ने यहाँ पे जो अपना टॉपिक था यूज़ ऑफ Microbes में अपन ने फूड एंड बेवरेज इंडस्ट्रीज़ के बारे में पढ़ लिया। नेक्स्ट अब अपन बात करेंगे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर और क्लीनिंग आवर एनवायरनमेंट के बारे में, जो अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।